Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए, टॉपिक है जानेंगे मिड फैब तक आपकी लाइफ में क्या गुड न्यूज़ आने वाली है या क्या गुड न्यूज़ आप रिसीव करेंगे मिड फैब तक, ठीक है। तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। यहाँ आपकी पर्सनल प्रोफेशनल दोनों लाइफ के बारे में पता करेंगे कि किस एरिया में या फिर दोनों एरिया में क्या कोई गुड न्यूज़ आने वाली है आपके पास, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है। वैसे भी फरवरी मंथ बहुत स्पेशल मंथ में कंसीडर करते हैं सभी लोग। तो लेट्स सी मिड फैब तक क्या अच्छी न्यूज़ आ सकती है, गुड न्यूज़ आ सकती है आपके पास। गाइस, शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह ही बता दूं, ये रीडिंग जनरल है तो हो सकता है सभी के साथ रेजो, रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. चलिए स्टार्ट करते हैं। और टाइमलेस भी है रीडिंग, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं, ओके। ऐसा नहीं है कि मिड फैब के बाद भी अगर आप यहाँ पहुँच रहे हैं तो आप देख सकते हैं, कुछ तो इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी जो आप इस रीडिंग तक पहुँचे हैं। Okay, gratitude, release and we have mysticism, okay, perseverance, okay, insecurity, bitter sweet, oh <laughs> ये क्या बात हुई, perception, and we have rejection, hmm, and we have grief. ये कैसी एनर्जी निकल कर आई है गाइस? इट्स ओके, अब जो कार्ड्स आए हैं मुझे एक्सप्लेन करने ही हैं। हम्म, तो मिड फैब तक कुछ चीज़ें अच्छी हैं, कुछ चीज़ें फेवर में नहीं दिख रही हैं। ओके, तो मुझे यहाँ पर कैटेगरी बनानी पड़ेगी जो कि मुझे दिख रही है बनती हुई। Wait a second guys. Okay, यहाँ पे दो ग्रुप के लिए मैसेजेस आए हैं जैसे कि मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ जी। देखिए, कुछ लोगों के बीच में ना कम्युनिकेशन होता है पार्टनर के साथ, लेकिन बहुत थोड़ा सा होता है और आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हो कि डोर आपके लिए खुले, आप एक अनदर लेवल में पहुंच जाएं और कुछ नया एक्सप्लोर करें लाइफ में। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस डोर के खुलने से लेकर अब तक, मतलब इस डोर के खुलने के लिए जितना एंजाइटी, स्ट्रेस, इनसिक्योरिटीज़ जो आप अपने अंदर लेकर बैठे हुए हो वो रिलीज़ हो जानी है इन आने वाले पंद्रह दिनों में।
ये सारे डाउट, सारी एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस, वरीज जो आप मतलब इस पर्पस को लेके कि गेट कब खुलेगा, कब आप अनदर लेवल में पहुंचेंगे, इस चीज़ से लेकर इस चीज़ इस पर्पस से रिलेटेड जितना भी स्ट्रेस, एंजाइटी, ठीक है, हेडेक आपने अपने अंदर जो लिया हुआ है उसे आप टोटली रिलीज़ कर देंगे, जो कि एक बहुत बहुत अहम स्टेप है आपकी लाइफ के लिए। क्योंकि मुझे ये डोर खुलता हुआ दिख रहा है आपके लिए। मुझे आप अच्छे दिख रहे हो, आप मुझे हेल्दी दिख रहे हो, अपना अपनी प्रॉपर केयर करते हुए दिख रहे हो, मुझे शॉपिंग करते हुए दिख रहे हो, एक मतलब अपने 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 नेचर जो है आपके आसपास उसको एंजॉय करते हुए दिख रहे हो, ठीक है, मतलब रिलैक्स दिख रहे हो, टेंशन फ्री दिख रहे हो। क्यों? क्योंकि आप बहुत सारा टेंशन, मैंने क्या कहा, टेंशन दिख रहे हो, नो आई थिंक मैंने कहा है कि आप टेंशन फ्री दिख रहे हो और अच्छे से अपना टाइम आगे आप यूटिलाइज करने वाले हो, खुश दिखने वाले, खुश हो आप, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप सारी टेंशन वगैरह रिलीज कर दोगे इन आने वाले पंद्रह दिनों में। और सबसे अच्छी बात यह है आपके पर्सन की तरफ से आपको ग्रैटिट्यूड मिलने वाला है। कुछ के केस में प्रेगनेंसी की न्यूज़ भी आपको मिल सकती है, ये न्यूज़ भी आ रही है अगर आप शादीशुदा हैं तो, ठीक है, इसके भी चांसेस मुझे दिख रहे हैं। लेकिन यस, आपका जो लाइफ को जीने का जो तरीका है वो वो चेंज हो जाएगा और इस पर्पस से लेकर जो भी चिंताएँ हैं आपके दिमाग में वो बिल्कुल ख़त्म हो जानी है, ठीक है। तो ये कुछ बदलाव, ये कुछ गुड न्यूज़ आप तक पहुंच रही है और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, ठीक है, कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है और इसी वजह से आप आने वाला जो टाइम है वो अच्छा जाएगा आपका। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि हंड्रेड परसेंट टारगेट आपका अचीव हो जाएगा इन पंद्रह दिनों में, नो, बट इस टारगेट को अचीव करने के लिए जो एक एटीट्यूड है वो बदल रहा है, वो पॉजिटिव हो रहा है, आप बहुत ऑप्टिमिस्टिक मुझे दिख रहे हो, ठीक है। तो एक ग्रुप के लिए तो ये है। दूसरा ग्रुप गाइस, अभी भी बहुत सारी इन इनसिक्योरिटीज़ हैं, पता है क्यों? क्योंकि अभी आप ना कंप्लेन ज़्यादा कर रहे हो, ऐसे क्यों हो रहा है, मेरे पर्सन मुझे रिस्पॉन्स क्यों नहीं कर रहे हैं, वो मुझे बात क्यों नहीं कर रहे हैं, और आप शायद उनको इरिटेशन में या फिर बहुत ज़्यादा पैनिक होकर अगर आप उनको चेस करते रहे करते रहे तो यस, वो आपको ब्लॉक भी कर सकते हैं, वो आपको रिजेक्ट कर सकते हैं। उनको लगेगा ये पर्सन क्या सिर्फ मेरे, मैं हूँ इसीलिए जीना, जीवन जीना है इस पर्सन को, मैं हूँ तभी खुश है, मतलब इस तरीके से सोचना शुरू कर देंगे आपको लेकर। और फिर आपको इनसिक्योरिटी तो आप पैदा कर ही रहे हो अपने अंदर और इस पर्सन को चेस कर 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 अपना भी दिल दुखा दुखा रहे हो और अपनी वैल्यू भी कम कर रहे हो। तो ऐसे में गाइस फिर आपको रिजेक्शन ही मिलेगा, कोई गुड न्यूज़ नहीं आने वाली फिर आपके पास अगर आप इस तरीके से सोचेंगे तो। इवन आपकी इनसिक्योरिटी बढ़ रही है, यूनिवर्स आपको टाइम टाइम पर समझाने की पूरी कोशिश करते हैं, पर आप हो कि समझने को तैयार नहीं हो। अभी आप प्रॉपर हील नहीं हो पा रहे हो, आपको बस ये दिख रहा है कि एक ही पर्सन है जो आपकी ज़िंदगी में अगर आया तो खुश हो, अदरवाइज़ आपकी ज़िंदगी फिर किसी काम की नहीं है।
तो ये तो कोई तरीका नहीं हुआ ज़िंदगी जीने का। सबसे पहले तो आपको खुद से प्यार करना सीखना है, खुद की इम्पोर्टेंस समझनी है, तभी तो कोई दूसरा भी समझने की कोशिश करेगा ना आपको। जब आप ही किसी को लेकर एकदम ज़िद्दी हो गए हो, नहीं ये है तो सब कुछ है वरना कुछ भी नहीं है, तो फिर तो फिर फिर आप आपका वजूद कहाँ है फिर? इंसान उसी की कदर करता है या उसी को पाना चाहता है जो अपनी वैल्यू करता है, जिस, जिसको अपनी पड़ी है पहले कि यस मेरा मेरी एक एक रेपुटेशन है, मेरी एक सेल्फ रिस्पेक्ट है। तो अगर आप नहीं समझ पा रहे हो ये चीज़ें तो फिर गाइज प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है आपके साथ। अभी आपको बहुत चीज़ें सीखनी है लाइफ में, बहुत हील होना है। तो प्लीज़ थोड़ा सा अंडरस्टैंड कीजिए अपनी सिचुएशन और पहले खुद से प्यार करना सीखें, सेल्फ लव करें, तब जाके ही कोई अच्छी न्यूज़ आप तक पहुंचेगी। क्योंकि इसकी वजह से आप दूसरे एरिया को भी इफ़ेक्ट कर रहे हैं, जैसे आपका वर्क, ठीक है, आपके पर्सन डिस्कनेक्ट ही हो जाएंगे आपसे अगर आपने ऐसा किया तो। यहाँ पर आपके पर्सन की लाइफ में रोमांटिक फीलिंग्स काफ़ी बढ़ रही हैं आपको लेकर। हो सकता है आने वाले टाइम में वो अपनी फीलिंग्स भी एक्सप्रेस कर दें इन पंद्रह दिनों में, ठीक है। Pay attention to the red flags guys, ये इस कैटेगरी के लिए कार्ड है। Pay attention to the red flags. अगर आपने नहीं इस चीज़ पर फोकस किया तो फिर आप समझ लीजिए टावर मोमेंट आ जाएगा आपकी लाइफ में। आपको आज से ही ना अपनी अप, अपने आप से प्यार करना शुरू कर देना है, ओके? क्योंकि आ, यही लगेगा आपके पर्सन को कि आपको जब तक ये हैं तो सब कुछ है, अदरवाइज कुछ भी नहीं है फिर आपकी लाइफ में, जो कि गलत होगा, ओके? Release your ex. अच्छा, कुछ के लिए ना ये भी अच्छी न्यूज़ हो सकती है कि आप अपने एक्स को रिलीज़ कर देंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि ये एक्स आपकी लाइफ में इनसिक्योरिटी बढ़ाता है, ठीक है, और आपको एक पीसफुल लाइफ जीने दे ही नहीं रहा है, तो हो सकता है आप रिलीज़ कर दें। Calling in your soulmate, romantic feelings. आप अपने सोलमेट के लिए, ग्रुप नंबर वन, आप अपने सोलमेट के लिए जितना हो सके पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलते रहें, क्योंकि यही आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आने वाले टाइम में आपके पर्सन अपने फ्रेंड्स की हेल्प ले सकते हैं इस कनेक्शन में कुछ भी अच्छा करने के लिए, या कुछ मदद ले सकते हैं अपने फ्रेंड्स की, ओके। और न्यू लव, अच्छा चलिए ये कार्ड ना यहीं के लिए है, ये न्यू लव मुझे यहीं के लिए है और यहाँ के लिए है वेडिंग। न्यू लव आ सकता है आपकी लाइफ में, हो सकता है आप, आप अपने एक्स को रिलीज़ कर रहे हैं और न्यू लव आपके पास आ रहा है, ठीक है, जिसके साथ आपकी शादी भी हो सकती है आगे, अच्छा फ्यूचर हो सकता है इस पर्सन के साथ। बाकी कुछ के केस में गाइस, जैसे कि पाइल नंबर वन के लिए, क्योंकि यहाँ पे दो ग्रुप आए हैं, तो ग्रुप नंबर वन की शादी के चांसेस हैं, ठीक है। हो सकता है वेडिंग का प्रपोजल मिल जाए या फिर सीरियस कमिटमेंट मिल जाए, क्योंकि ये आपके सोलमेट साउंड कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक्स के बारे में आ रहा है, या फिर एक्स के बारे में अगर गाइज आपको लगता है नहीं है तो फिर भी ना आपकी अप्रोच गलत है। इतना ज़्यादा चेज मत करो, आपका कनेक्शन अभी इतना इंटेंस नहीं हुआ है जितना आप समझ रहे हैं। पहले अपने आप को इम्प्रूव करो, अपने बारे में सोचो, अपना सेल्फ लव करो, देन आपको ये जो यहाँ पर आई है ना चीज़ें वो आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। ओके, बाकी आप ग्रुप नंबर वन आप अच्छा कर रहे हैं, आप बहुत चीज़ें रिलीज़ कर देंगे, आपका टेंशन वरीज जो भी है आपके अंदर वो बिल्कुल ख़त्म हो जाना है। एक अच्छा, एक अच्छे तरीके से आप अप-, अपनी लाइफ लीड करने वाले हैं आगे, और जो आपको आगे बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। आपके सोलमेट के साथ ऐसा हो सकता है कि आप रोमांटिक फीलिंग्स शेयर करें, ठीक है, और आपको अच्छी कमिटमेंट मिलने के चांसेस हैं। तो कुछ ऐसी चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं लाइफ में आने वाले पंद्रह दिनों में, तो बिल्कुल सही कर रहे हो आप लोग। But group number two please alert रहे, अलर्ट रहें। Rainbow, the most difficult part of a situation is over. क्या कहा था मैंने? रिलीज कर दोगे ना आप सब कुछ, टेंशन जो बहुत ही डिफिकल्ट पार्ट है ना आपकी लाइफ का, बहुत डिफिकल्ट पार्ट, बहुत difficult part of a situation is over, most difficult part. पता नहीं मैंने शायद बहुत डिफिकल्ट पार्ट कह दिया, मैं हिंदी इंग्लिश आ, मुझे बहुत समझ नहीं आ रहा मैं क्या बोल रही हूँ आज, बट येस एक डिफ़िकल्ट पार्ट है जो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट पार्ट है, बहुत मोस्ट डिफ़िकल्ट पार्ट है, ठीक है, वो बिल्कुल ओवर हो जाएगा आपकी लाइफ से। यहाँ पे क्या है, bird flying, news is on the way. तो हो सकता है गाइज न्यू लव आ जाए आपकी लाइफ में आने वाले पंद्रह दिनों में। ओके, ये कार्ड ना यहाँ पे गिरा है तो मैं यहीं पे रखूंगी अनाउंसमेंट, कुछ अनाउंसमेंट होने वाला है आपकी ज़िंदगी में, कोई बेटर अनाउंसमेंट, क्योंकि एक डिफिकल्ट पार्ट तो वैसे ही ख़त्म हो रहा है ना लाइफ से, ओवर हो जाएगा, और अनाउंसमेंट कुछ अच्छी इंटरेस्टिंग अनाउंसमेंट आपकी लाइफ में आपको मिलेगी। Well, deep personal strength and peace that assure success. अगर आप अपनी पर्सनल स्ट्रेंथ बढ़ाते हैं ग्रुप टू और पीस लाते हैं अपनी लाइफ में तो आपको सक्सेस मिल सकता है। तो अपने अभी आपको हीलिंग करनी है बहुत ज़्यादा, ओके, इन चीज़ों पर ध्यान रखें। एक एक कार्ड और लेना चाहूँगी मैं, ये वाला लेते हैं, गैवल, involvement with the law. Okay, involvement with the law. तो जब लॉ की बात आती है तो गाइस कुछ हो सकता है, कुछ प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ डॉक्यूमेंटेशन बनवा रहे हो, या फिर अरेंज, अ, अरे, अ, कोर्ट मैरिज हो सकता है आपका, ठीक है, और या फिर आपका कुछ इमिग्रेशन प्रोसेस जिसमें लॉ आ रहा है, कुछ ना कुछ इस, इस पर्पस में आप आगे बढ़ रहे हो, कुछ इस मैटर में, ठीक है, क्योंकि मैरिज का कार्ड तो पहले से ही है हमारे पास।
क्या ओके, यहाँ के लिए देख लेते हैं अब एक card. Handshake, a meeting with a stranger could be important. Yes, new love आ रहा है तो कोई स्ट्रेंजर ही होगा जो आपके लिए आ रहे हैं। ओके, और यहाँ से यूनिकॉर्न का कार्ड है। Use your intuition to make beneficial changes. Intuition को ज़्यादा फॉलो कीजिए अगर आपको बेनिफिशियल चेंजेस अपनी लाइफ में देखने हैं, ठीक है। अब टाइम नहीं है रो परेशान हो नहीं, आप बहुत अच्छा, ग्रुप वन बहुत अच्छा करने वाला है, सारी टेंशन रिलीज कर कर आगे बढ़ रहे हैं, ग्रेटिट्यूड मिल रहा है, रोमांटिक फीलिंग पार्टनर के साथ शेयर करने का चांस मिलेगा एंड मे बी कमिटमेंट मिल जाए बिकॉज यहाँ पर अनाउंसमेंट का कार्ड है, ठीक है। और डिफिकल्ट जो मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट्स हैं आपकी लाइफ के, डेफिनेटली वो भी ओवर होते हुए दिख रहे हैं। तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा चेंज, बहुत अच्छा शिफ्ट, गुड न्यूज़ आने के चांसेस हैं आपके पास। बाकी ग्रुप टू, आप अपनी इनसिक्योरिटीज़ ठीक कीजिए, चेस करना बंद कर दीजिए पार्टनर को। अगर आपको लगता है ये पार्टनर बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है आपके लिए तो इस, इसको रिलीज़ कर दीजिए। जब आप इसे रिलीज़ करेंगे तभी आपकी लाइफ में न्यू लव आ सकता है, ठीक है, जो आपके लिए एक अच्छा कनेक्शन साबित होगा। तो स्ट्रेंजर के साथ मीटिंग हो सकती है आपकी, ठीक है। इस ये ये स्ट्रेंजर आपके सोल ग्रुप से हो सकता है, ओके। इस, इस टाइम आप जितना हो सके अपना ये जो इनसिक्योरिटीज़ हैं या फिर आप सेल्फ लव नहीं कर रहे हैं, इसको सीखें, इनसिक्योरिटी को ख़त्म करें लाइफ से, क्योंकि पर्सनल स्ट्रेंथ और पीस आपकी लाइफ में सक्सेस लेकर आएगा, वरना आप ऐसे ही आ, सफ़र करते रहेंगे। और आपके पास कोई अच्छी न्यूज़ भी आ रही है, news is on the way, ठीक है। तो ये स्ट्रेंजर आपकी ज़िंदगी भी चेंज कर सकता है। तो इस टाइम अपने जो भी एक्स है उसके साथ आप डिस्कनेक्ट हो सकते हैं अगर आपका मन कह रहा है ये करने के लिए। रिलीज़ करिए अपने एक्स को, तभी ये न्यू पार्टनर आपकी लाइफ में आएंगे, तभी गुड न्यूज़ भी आपकी लाइफ में आएगी, ओके। तो ये आप दोनों के लिए था, दोनों ग्रुप। आई होप कि ये रीडिंग आप लोगों के साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। मुझे मेंशन करना कौन ग्रुप वन से बिलोंग कर रहे हैं या कौन ग्रुप टू से हैं, ठीक है। और अगर रीडिंग अच्छी लगी है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।